सत्रह महत्वपूर्ण किचन टिप्स, ध्यान रखने योग्य जरूरी बातें। नंबर एक, आप जब भी गुड़ के चाशनी बनाते हैं तो उस समय आपकी कढ़ाई में अक्सर चिपक जाती है। अगर आपको इससे बचना है तो अपनी कढ़ाई में थोड़ा सा घी या तेल लगा लें। नंबर दो, आप दूध की मलाई से मक्खन निकालते हैं तो आपको दूध की मलाई में एक चम्मच चीनी डालकर उसे फेंटना चाहिए। ऐसा करने से मक्खन ज़्यादा मात्रा में निकलता है। नंबर तीन, आप घर पर गुलाब जामुन बनाते हैं तो आपके लिए ये ध्यान रखना ज़रूरी है कि आप खोया में थोड़ा सा पनीर या छेना डाल लें। इससे आपके गुलाब जामुन सॉफ्ट और अंदर से रसीले बनेंगे। नंबर चार, आप अपने घर पर दही जमाते हैं और आपका दही नहीं जमता है तो समतल थाली में पानी लें और फिर इसमें दही वाले बर्तन पानी में रखें। ऐसा करने से एक घंटे के अंदर दही जम जाएगी। नंबर पाँच, अगर आप अपने अचार को लंबे समय तक चलाना चाहते हैं तो उसमें बार बार हाथ ना डालें, बल्कि बीच बीच में धूप दिखाते रहें ताकि वो लंबे समय तक चल सके। नंबर छः, आम के अचार को स्वादिष्ट बनाने के लिए आप उसमें थोड़ा सा गुड़ डालकर मिलाएँ। ऐसा करने से आपका अचार बेहद ही स्वादिष्ट बनेगा। नंबर सात, आपको अगर ताज़ा नारियल आसान तरीके से फोड़ना है तो आप पहले उसका सारा पानी नारियल के ऊपर छेद करके निकाल लें। इसके बाद उसे गैस पर दो से तीन मिनट तक सेक लें। इससे ऊपर का हिस्सा कड़क हो जाएगा और वे आसानी से चटक कर टूट जाएगा। नंबर आठ, आप अगर अपने केले को ज़्यादा समय तक बचा कर रखना चाहते हैं तो आपको केले के गुच्छे को लटका कर रखना चाहिए। ऐसा करने से आपके केले पाँच से छः दिनों तक खराब नहीं होंगे। नंबर नौ, आप भी दूध से ज़्यादा मलाई निकालना चाहते हैं तो पहले दूध को अच्छे से उबालने दें और उसे ठंडा होने दें। इसके बाद उसे फ्रिज में रखें, जिसके बाद आप देखेंगे कि आपकी दूध की मलाई और ज़्यादा मोटी हो गई है। नंबर दस, अगर नरम दही बड़े बनाना चाहते हैं तो पीसी हुई उड़द की दाल में थोड़ी सी बेसन डालकर उसे अच्छे से फेंटें। ऐसा करने से बहुत ही नरम दही बड़े बनेंगे। नंबर ग्यारह, नमकीन व्यंजनों का स्वाद तुरंत बढ़ाने के लिए सोया सॉस और मक्खन मिलाएँ। नंबर बारह, नॉन स्टिक पैन का कम से कम उपयोग करें, यह केवल कुछ ही चीज़ों के लिए अच्छा है। नंबर तेरह है, अपनी कॉफ़ी को कम कड़वा करने के लिए उसमें थोड़ा सा नमक मिलाएँ। नंबर चौदह है, प्राकृतिक रूप से मीठे नींबू पानी के लिए नींबू का रस निकालने से पहले उसे अवन में भून लें। नंबर पंद्रह है, अदरक को फ्रीजर में रख दीजिए ताकि उसे कद्दूकस करना और भी आसान हो जाए। नंबर सोलह है, माइक्रोवेव में बचा हुआ खाना दोबारा गर्म करते समय ऊपर एक गीला कागज़ का तौलिया रखें। नंबर सत्रह है, व्हिप्ड क्रीम को अधिक फूला हुआ बनाने के लिए अपने मिक्सिंग बाउल को पहले से ही फ्रिज में रख लें। यदि आपको ये किचन टिप्स अच्छी लगी हो या आप ऐसे ही और किसी टिप्स के बारे में जानना चाहते हैं तो आप कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको इसी प्रकार की टिप्स तथा जानकारी मिलती रहे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।